Radhe Radhe Dosto, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, 8 मई से ज्येष्ठ मास की शुरुआत हो गई है। ज्येष्ठ मास का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। ज्येष्ठ मास के मंगलवार के दिन ही बजरंगबली भगवान श्री राम से मिले थे और ज्येष्ठ मास की अमावस्या तिथि पर ही शनि देव का जन्मोत्सव मनाया जाता है। ऐसे में ज्येष्ठ मास के मंगलवार और शनिवार का विशेष महत्व होता है, क्योंकि मंगलवार और शनिवार का दिन भगवान बजरंगबली को समर्पित होता है। इसके साथ ही शनिवार के दिन शनि देव का भी विशेष रूप से पूजन किया जाता है। जिस भी व्यक्ति पर शनिदेव और बजरंगबली की कृपा दृष्टि हो जाए, वह भवसागर से पार उतर जाता है। शनिदेव की शुभ दृष्टि से मनुष्य धन धान्य से पूर्ण हो जाता है, तो महाबली हनुमान जी की दृष्टि से मनुष्य के दुश्मन अपने आप ही खत्म हो जाते हैं। दोस्तों, वैदिक ज्योतिष में शनिदेव को कर्म फलदाता माना गया है। यह हमारे कर्मों के अनुसार ही हमें फल देते हैं। हालांकि इनकी चाल बेहद धीमी है, इसलिए इनका अच्छा या बुरा असर लंबे समय तक रहता है। लेकिन यह जरूरी नहीं है कि शनिदेव हमेशा ही बुरे फल देते हों। जो व्यक्ति अच्छे कर्म करता है, शनिदेव उसको सदैव ही अच्छे फल देते हैं। यदि आपकी कुंडली में शनि ग्रह पीड़ित हैं या कमजोर हैं, तो आपको शनिवार के दिन शनि ग्रह की शांति के उपाय अवश्य ही करने चाहिए। शनिदेव के शुभ प्रभाव से व्यक्ति का जीवन सरल हो जाता है। जिन पर शनिदेव की कृपा होती है, उन्हें हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। शनिदेव के कुप्रभाव से व्यक्ति को कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। व्यक्ति की कुंडली में साढ़े साती और ढैया होने पर ये उसकी सफलता में बाधक बनते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको काली मिर्च से करने वाले कुछ बहुत ही आसान उपाय बताने जा रहे हैं। इन उपायों को करने से आपके जीवन में बदलाव के साथ सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे, अटके हुए कार्य भी बनने लगेंगे। इसके साथ ही धन का लाभ होगा। इन उपायों को करने से शनि देव के साथ साथ धन की देवी माँ लक्ष्मी जी की भी कृपा प्राप्त होती है और घर में सुख समृद्धि आती है। दोस्तों, इन उपायों को सही प्रकार से करने के लिए आप हमारी इस वीडियो को एंड तक अवश्य ही देखें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को Subscribe कर लें और बेल आइकन को हिट अवश्य ही करें, जिससे हमारी सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल पाए।
दोस्तों, छोटी और सामान्य दिखने वाली काली मिर्च भोजन में प्रयोग की जाए तो हमारे शरीर को स्वस्थ रखती है। इसके साथ ही इसके ऐसे उपाय हैं जिससे घर में उपस्थित किसी भी तरह की नकारात्मक शक्तियां दूर हो जाती हैं और साथ ही सकारात्मक ऊर्जा का घर में निवास होने लगता है। काली मिर्च के ये उपाय आपके जीवन और भाग्य को बदलने में सहायता कर सकते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार काली मिर्च को शनि ग्रह का कारक वस्तु कहा गया है। ऐसी मान्यता है यदि किसी पर शनि देव की साढ़े साती का कुप्रभाव हो तो उसे काले कपड़े में थोड़ी काली मिर्च और कुछ पैसे रखकर दान करने चाहिए। इस उपाय को करने से शनि देव का प्रकोप जल्द ही शांत हो जाता है। दोस्तों, अगर आप काफी सारा धन कमाना चाहते हैं परंतु परिस्थितियों तथा भाग्य के चलते नहीं कमा पा रहे हैं, भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा है, बनते काम भी बिगड़ जाते हैं, धन संबंधी समस्याएं लगातार चली आ रही हैं, तो इन सभी समस्याओं को दूर करेंगे पांच काली मिर्च के दाने। आज की शाम आप पांच काली मिर्च के दाने लें। इसके बाद आप पश्चिम दिशा की तरफ मुख करके खड़े हो जाएं। पश्चिम यानी कि वेस्ट की तरफ मुख करके खड़े हो जाएं। फिर आप इन पांच काली मिर्च के दानों को अपने सिर पर से सात बार उसार लें, यानी कि अपने सिर पर सात बार क्लॉकवाइज आपको इन दानों को घुमाना है। इन दानों को सिर पर से उतारने के बाद अब आप किसी सुनसान जगह पर जाएं या हो सके तो किसी चौराहे पर जाएं। सुनसान स्थान पर पहुंचने के बाद आप काली मिर्च के चार दानों को चारों दिशाओं में फेंक दें। अगर आप चौराहे पर हैं तो चार दानों को चारों रास्तों पर फेंक दें, यानी कि एक रास्ते पर आपको एक दाना फेंकना है। दाना फेंकने के पश्चात अब आप अपने घर के रास्ते की तरफ मुख करके खड़े हो जाएं, यानी कि जिस रास्ते से आप अपने घर आएंगे उसकी तरफ मुख कर लें और इसके बाद जो पांचवा दाना है उसे आसमान की तरफ ऊपर फेंकें और दाने के नीचे आने से पहले ही आप अपने घर की तरफ रास्ते पर आगे बढ़ जाएं। और ध्यान रखें, पीछे मुड़कर ना देखें और रास्ते में किसी से बात ना करें और सीधे अपने घर आ जाएं। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में बताया गया ये बहुत ही आसान और असरकारक उपाय है। इस उपाय को करने से शनि देव के अशुभ प्रभाव शुभ प्रभाव में बदल जाते हैं, भाग्य साथ देने लगता है।
धन संबंधी समस्याएं दूर होती हैं, धन का लाभ होता है, धन प्राप्ति के नए मार्ग भी खुलते हैं। इसके साथ ही दोस्तों, अगर आप पर किसी भी प्रकार का शनि दोष है, आप शनि दोष से पीड़ित हैं, तो आप भोजन करते समय कभी भी ऊपर से सादा नमक या मिर्च नहीं डालें। अगर भोजन में नमक या मिर्च कम हो तो आप ऊपर से काला नमक और काली मिर्च ही मिलाएं। ऐसा करने से शनि देव का बुरा असर खत्म हो जाता है। दोस्तों, जीवन में कई समस्याओं की जड़ किसी की लगी हुई बुरी नजर या नकारात्मक ऊर्जा होती है। नकारात्मक ऊर्जा बुरी नजर की वजह से घर में अशांति रहती है, कलह रहती है, बनते काम बिगड़ने लगते हैं, घर में कोई ना कोई लगातार बीमार रहता है, सब कुछ होने के बावजूद भी मन उदास रहता है, कुछ करने का मन नहीं करता, आलस्य रहता है। और जो व्यक्ति कर्म पर ध्यान नहीं देते, अपना कर्म नहीं करते, मेहनत नहीं करते, उन पर शनिदेव की कभी भी शुभ दृष्टि नहीं होती। इसके साथ ही जो लोग आलस्य करते हैं, उदास रहते हैं, लड़ाई झगड़े करते हैं, उन पर कभी भी माँ लक्ष्मी की कृपा नहीं होती। इसलिए शनिदेव माँ लक्ष्मी जी की कृपा को प्राप्त करने के लिए आप यह आसान सा उपाय अवश्य ही करें। इस उपाय को करने से बुरी नजर, बुरी शक्ति का प्रभाव दूर हो जाएगा और घर से नकारात्मक ऊर्जा भी दूर हो जाएगी। नकारात्मक ऊर्जा और बुरी नजर हटने से आपके घर में सुख शांति का माहौल रहेगा, आपका मन प्रसन्न रहेगा, आप अपने कर्म पर ध्यान दे पाएंगे, मेहनत करेंगे और इससे शनिदेव और माँ लक्ष्मी जी की भी कृपा आप पर बनी रहेगी और घर में सुख समृद्धि आएगी। तो बुरी नजर, नकारात्मक ऊर्जा, बुरी शक्तियों के असर को दूर करने के लिए आप 5 ग्राम हींग लें, 5 ग्राम कपूर तथा 5 ग्राम काली मिर्च लें। इन तीनों चीजों को पीसकर आप पाउडर बना लें और फिर इस पाउडर में थोड़ा सा सरसों का तेल मिलाकर आप इस पाउडर की, इस चूर्ण की छोटे-छोटे दाने बराबर गोलियां बना लें। अब इन गोलियों को दो बराबर हिस्सों में बांट दें। अब एक हिस्से को यानी कि आधी गोलियों को आप आज के शाम अपने घर में जलाएं और बची हुई आधी गोलियों को दूसरे दिन सुबह अपने घर में जलाएं। ऐसा लगातार आपको 3 दिनों तक करना है। ऐसा करने से घर को लगी बुरी नजर उतर जाएगी, घर में किसी भी तरह की कोई बुरी शक्ति नहीं रहेगी और नकारात्मक ऊर्जा के प्रभाव भी दूर हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आपके व्यापार में, दुकान में बरकत में रुकावट आ रही है, व्यापार अच्छा नहीं चल रहा, तो आप इसी तरह गोलियां बनाकर अपनी दुकान में, अपने व्यापार स्थल पर भी जलाएं।
ऐसा करने से व्यापार और दुकान पर लगी हुई बुरी नजर भी दूर हो जाएगी। बुरी शक्ति और नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव भी दूर हो जाएगा, जिससे आपके कार्य में आ रही रुकावट, बिजनेस में आ रही रुकावट दूर हो जाएगी और व्यापार में बरकत होगी। दोस्तों, इस उपाय के अलावा नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने के लिए आप एक अन्य उपाय भी कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए आप सात काली मिर्च के दाने लें और घर के दक्षिण या पश्चिम कोने में रखकर आप इन काली मिर्च को जला दें। ऐसा करने से घर की समस्त नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, ऐसा आपको लगातार सात दिनों तक करना है। ऐसा करने से आपके घर पर जो भी नकारात्मक ऊर्जा होगी वह सभी दूर हो जाएगी और नकारात्मक ऊर्जा के होने वाले प्रभाव भी हट जाएंगे, जिससे आपके घर में खुशियां आएंगी। दोस्तों, इन उपायों को करने से नकारात्मक ऊर्जा, बुरी शक्तियों के बुरे प्रभाव दूर हो जाते हैं और इससे शनिदेव और माँ लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त होती है और घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.